Hello dosto, मैं राहुल स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब channel online life में, जहां मिलता है आपको online soulution. तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप भी घर बैठे अपने मोबाइल से या कंप्यूटर से samagra आईडी में किसी भी सदस्य का जन्म तिथि, उसका date of birth change कर सकते हैं, उसका करेक्शन कर सकते हैं। इसके लिए कौन सी प्रोसेस आपको फॉलो करना पड़ेगी, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट है जो आप इसमें अपलोड कर सकते हैं और उनकी साइज़ क्या है, फुल प्रोसेस आज की इस video में आपको बताने वाला हूं। तो कहीं मत जाइए, वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सबसे पहले लाइक करें और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके और आप हमेशा अपडेट रहें। हम ऐसे ही वीडियो आपके लिए हमेशा लाते रहते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज का यह वीडियो। शुरू करने से पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। सो फ्रेंड्स, आपको सबसे पहले अपने कंप्यूटर पर खोल लेना है Google Chrome browser. Google Chrome browser खोलने के बाद आपको यहाँ पर सर्च बॉक्स में जाकर सर्च करना है S S M I D, या फिर आप इसमें samagra पोर्टल भी सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको S S M I D search करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको एक फर्स्ट लिंक जो दिखाई दे रही है samagra पोर्टल प्रोफाइल है ना, इस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने samagra पोर्टल खुलकर आ जाएगा, ये जो कि इसका होम पेज होता है। आपके सामने कुछ इस प्रकार का होम पेज खुलकर आएगा। इसमें बहुत सारी सुविधाएं हैं, बी पी एल, खाद्य सामग्री, श्रमिक पोर्टल, मतलब बहुत सारे इसमें पोर्टल जुड़े हुए हैं। अब आपको इसमें क्या करना है, यहाँ पे देखिए आप नागरिकों के लिए जो सेवा है इसमें आपको आना है। यहाँ से आप अपने samagra आईडी निकाल सकते हैं, देख सकते हैं, मोबाइल नंबर से, आधार कार्ड से सब कर सकते हैं। और इधर साइड में आप जब देखेंगे, यहाँ पे देखिए समग्र नागरिक सेवा है ना, समग्र नागरिक सेवा का यहाँ पर यूज़र मैनुअल दे रखा है। इसमें आप samagra में नामांकित करें, इसमें आप परिवार को पंजीकृत कर सकते हैं, सदस्य पंजीकृत कर सकते हैं। सदस्य को पंजीकृत कैसे करना है ये सब पूरी वीडियो में आपको, अगर आप चाहते हैं इनको कैसे बनाना है तो मैं आपको बना के दे दूंगा, ठीक है। अब यहाँ से आप ई के वाई सी के माध्यम से भी जन्म तारीख, नाम वगैरह अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे आठवें नंबर पर आपको दिख रहा होगा जन्म तिथि अपडेट करें, ठीक है, जन्म तिथि अपडेट करें। यहाँ पर आपको आठवें नंबर पर क्लिक करना है अगर आप date of birth update करना चाहते हैं। अगर नाम अपडेट करना चाहते हो आपको नौवें नंबर पर क्लिक करना है, और यदि आप लिंग अपडेट करना चाहते हैं मतलब जेंडर, तो आपको दसवें नंबर पर क्लिक करना है। यदि ई के वाई सी के माध्यम से करना चाहते हैं तो आपको सातवें नंबर पर क्लिक कर देना है, ठीक है दोस्तों। तो इस वीडियो में आपको बताऊंगा जन्म तिथि कैसे अपडेट करना है। इसके लिए आपको आठवें नंबर पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपके सामने कुछ ऐसा पेज खुलकर आ जाएगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पर इसे आप कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन लिखे हुए हैं। अनुरोध पंजीकृत करने के लिए आपको एक मोबाइल नंबर की आवश्यकता होगी, मतलब इसमें एक चालू करंट मोबाइल नंबर आपको चाहिए होगा, ठीक है।
उसके बाद यहाँ पे आगे लिखा हुआ है कि आपको आपका अनुरोध जमा होने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक छः अंक का ओटीपी पिन भेजा जाएगा। मतलब आप जो मोबाइल नंबर देंगे उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी की सहायता से ही आपका ये फॉर्म फिलअप होगा। उसमें उसके बाद यहाँ पे चौथे नंबर पर लिखा हुआ है कि यहाँ पर इनमें जो सात आठ डॉक्यूमेंट दिए इसमें से आपको एक डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना पड़ेगा जिसकी साइज़ सौ के बी से कम होना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे कुछ आधार कार्ड, पैन कार्ड, दसवीं मार्कशीट पे और ड्राइविंग लाइसेंस वगैरह दिए हैं यहाँ पे, तो इनमें से किसी भी एक डॉक्यूमेंट को आप अपलोड कर सकते हैं जन्म तिथि अपडेट करने के लिए। ठीक है दोस्तों, अब आपको मैं करके बताऊंगा कि कैसे क्या करना है आपको। यहाँ पर आपको सबसे पहले जहाँ पे लिखा हुआ है samagra आईडी, तो यहाँ पर आपको उस सदस्य की samagra आईडी डालना है जिसका आपको जन्म तिथि अपडेट करना है ना। सदस्य samagra आईडी डालना है यहाँ पे, ध्यान रहे सदस्य samagra आईडी, परिवार samagra आईडी नहीं डालना है। सदस्य samagra आईडी डालेंगे तभी जन्म तिथि अपडेट कर पाएंगे। तो आपको यहाँ पर दो बार सदस्य samagra आईडी डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कैप्चा दिखाई दे रहा होगा, इस कैप्चा को आपको टाइप कर देना है। ठीक है, कैप्चा टाइप करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर नीचे दिखाई दे रहा है गेट मेंबर डिटेल, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो सदस्य samagra आईडी आपने डाली है उसके हिसाब से यहाँ पर मेंबर की डिटेल आ जाएगी। यहाँ पे पर्सनल डिटेल आप देख सकते हैं, name, father name, mother name, category और करंट, यहाँ पे देखिए फैमिली आईडी भी दी हुई है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे करंट date of birth दिया हुआ है, मतलब जो date of birth अभी samagra आईडी पे चढ़ी हुई है, इसको आपको चेंज करना है। इसको चेंज करना है तो यहाँ पे जो करंट date of birth दिया है, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं Update date of birth लिखा हुआ है। Update date of birth में आपको वो date of birth डालनी है जो आप चेंज करना चाहते हैं, जो आपके डॉक्यूमेंट में लिखी हुई है। जैसे मान लो आधार कार्ड में लिखी हुआ लिखा हुआ है या पैन कार्ड में लिखा हुआ है, तो वो date of birth आपको यहाँ पर डालना है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको अपडेट वाली date of birth डाल देना है। सबसे पहले आपको तारीख डालना है, उसके बाद आपको मंथ डालना है और फिर ईयर डाल देना है। यहाँ पे आपको दो बार कंफर्म करना है। ठीक है, यहाँ पे आपको नई वाली date of birth डाल देना है दो बार। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पे देख सकते हैं मोबाइल नंबर, तो यहाँ पर आपको अपना चालू वाला मोबाइल नंबर देना है। उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी के माध्यम से ही आपको आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दो बार सॉरी मोबाइल नंबर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पे नीचे में जो नेक्स्ट बॉक्स है उसमें आपको एप्लीकेंट का नाम डालना है। एप्लीकेंट का नाम आप ऊपर से देख सकते हैं, जो आपने सदस्य samagra आईडी खोली यहाँ पे नाम रहता है एप्लीकेंट का, तो वो नाम आपको यहाँ पर डाल देना है। ठीक है, अब डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। नेक्स्ट स्टेप जो है डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, तो यहाँ से आपको जन्म तिथि संबंधित दस्तावेज पर क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे डॉक्यूमेंट में आपको सात आठ डॉक्यूमेंट की लिस्ट है, इसमें से आप जो भी चाहे वो अपलोड कर सकते हैं। जैसे मान ली मान लीजिए आप आधार कार्ड अपलोड कर रहे हैं तो आधार कार्ड पे आपको क्लिक कर देना है, है ना। आधार कार्ड पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे डॉक्यूमेंट टाइटल में लिखना है, यहाँ पे आधार कार्ड लिख देना है आपको। उसके बाद नेक्स्ट जो ऑप्शन है इसमें डाउन डॉक्यूमेंट फाइल, मतलब आपको आधार कार्ड को अपलोड करना है और उसकी साइज़ सौ के बी से कम होना चाहिए। ठीक है, साइज़ का विशेष तौर पर आप ध्यान रखें। तो यहाँ से आप फाइल को चूज़ करके उसको अपलोड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इशूड बाय, तो Aadhaar card U I D A I द्वारा इशू किया जाता है, तो आपको यहाँ पर यू आई डी ए आई लिख देना है। Then आपको यहाँ पे इशू डेट, तो यहाँ पे आप कोई भी डेट लिख सकते हैं, यहाँ पे डेट का कोई मैटर नहीं होता है, ठीक है। तो डेट डालने के बाद आपको यहाँ पे ये कैप्चा डाल देना है। कैप्चा डालने के बाद आपको यहाँ पर request change of date of birth, मतलब यहाँ पे आपको क्लिक कर देना। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, वो ओटीपी आपको वेरीफाई करवाना पड़ेगा। उसके बाद एक आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा, उसकी सहायता से आप ट्रैक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म जो आपने नाम अपडेट सॉरी जन्मतिथि अपडेट करने के लिए फिलअप किया था वो कहाँ तक पहुँचा है, उसमें कुछ करेक्शन हुआ या नहीं हुआ। अब चूँकि मैंने इसमें यहाँ पे जो एक एक उन्नीस सौ छिहत्तर लिखा है, मैंने ऑलरेडी इसको अपडेट कर लिया जन्मतिथि को, जन्म तिथि को यहाँ पे उन्नीस सौ सतहत्तर था पहले, मैंने एक साल इसको कम किया है आधार कार्ड के हिसाब से, तो मैं इसको दोबारा नहीं कर सकता। लेकिन आप ये जो मैंने स्टेप बताई, इन स्टेप को फॉलो करके आप अपने जन्मतिथि अपडेट कर सकते हैं samagra आईडी में, ठीक है। इसके अलावा बात रही कि नाम कैसे अपडेट करना है, नया परिवार कैसे बनाना है, परिवार पंजीकृत कैसे करना है, नए सदस्य का नाम कैसे जोड़ना है, तो ये पूरी वीडियो में आपको स्टेप बाय स्टेप पूरी वीडियो ला बनाकर इसकी एक प्लेलिस्ट बना दूंगा, आप वहां से देख सकते हैं। तो आपको वीडियो कैसा लगा, वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, साथ में चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।